कि कि आज हम बात करेंगे यामाहं MTO3 के बारे में यह यह यामाहं MTO 3 जो है यह एक क्रेमियम सेग्मेंट बाइक है और यह इंडिया में प्रीमियम सेग्मेंट में बहुत ही popular वाइक था और patient B6 norms के आते ही ये बाइक discontinued हो चुका था पर फिर से B6 compliant engine के साथ ये इंडिया में launch होने वाला है और ये इंडिया में इसी साल मतलब की 2021 में end के तरफ launch होने की संभावना है तुभी प्रिसाइज ये 2021 के mid से last तक, mid से end तक इसका launch होने का संभावना है ये ये यमा MTO3 जो है ये एक बहुत ही खुबसुरत और बहुत ही एक efficient bike है इसका जो engine आपको मिलता है ये है 321cc का 2-cylinder DOHC 4-valve liquid-cooled advanced MT engine MT engine मतलब की master of torque engine that is specialty of Yamaha इसका power होता है 42 horsepower का at 10,750 rpm and इसका torque होता है 29.6 newton meter का at 9,000 rpm इसमें आपको slipper clutch के साथ 6-speed manual transmission देखने को मिलता है और इसका जो gearing system है बहुत ही बहतरीं gearing system होता है इसमें इसमें आपको 14-liter का fuel tank देखने को मिल जाता है और इसका seat height होता है 780 mm जी हाँ दोस्तों इसका seat height है एक premium segment का bike होते हुए भी इसका seat height 780 mm है मतलब की बहुत ही convenient for all kind of riders इसका front में आपको मिलता है 110 by 70 section का tire and rear में आपको मिलता है 140 by 70 section का tire और दोनों ही wheels जो है यह 17-inch arrow wheels है यह premium segment का bike है और 300cc से उपर का segment का bike है इसलिए इसमें आपको dual disc और dual channel ABS मिलता है शायद इसमें front में भी आपको twin disc देखने को मिल सकता है 2021 edition में यह सिफ rumor मत्र है यह हम एकदम concrete आपको नहीं बता सकते हैं कि सामने मतलब front wheel में आपको twin disc देखने को मिलेगा या नहीं पर front में twin disc मिलने की संभवना है rear में भी disc मिलेगा front में जो disc मिलेगा उसका size 298 mm होगा और rear में जो disc होगा उसका size 220 mm होगा front और rear दोनों में ही आपको ABS मिल जाएगा मतलब कि यह dual channel ABS system में आएगा इसके साथ ही inverted fox भी आएगा यह एकदम पक्की खबर है और empty का जो signature style headlamp setup है वही dark warrior type दो आखे और एक projector same kind of headlamp setup आएगा पर इसका जो headlamp का जो ratio होगा जो setup होगा जो look होगा यह थोड़ा सा sharp होगा और थोड़ा सा aggressive होगा क्योंकि इसका जो आख होगा दो आख यह थोड़ा सा slick होगा और थोड़ा सा और bright होगा और थोड़ा सा sharp होगा इसका projector जो है यह थोड़ा सा और sharp होगा देखने में तो overall headlamp का जो setup है MT का DNA होते हुए भी यह थोड़ा सा better looking होगा थोड़ा सा sharp और more aggressive looking यह headlamp setup होगा बाकी का जो indicators वगरा है turn indicators, tail lamps सभी कुछ LED के द्वारा बनाया जाएगा तो all LED setup आप इसे बोल सकते हैं तो Yamaha MT-03 जो है यह इंडिया में इसी साल 2021 में अपने BS6 compliant engine के साथ launch होने वाला है इसमें आपको 321 CC का double cylinder DOHC 4-volve VVA engine देखने को मिल जाएगा with liquid cooling, 6-speed gearbox with slipper clutch, 14 liters of fuel tank seat height 780 mm, front में 110 section का tire, rear में 140 section का tire, inverted forks, क्या कुछ नहीं मिलेगा और color के मामले में अभी हम कुछ ज्यादा खबर इकठा नहीं कर सकें क्योंकि color के मामले में ice flow जो color है वो तो आएगा ही उसके साथ एक gray version भी आएगा, एक blue version भी आएगा, एक black version भी आएगा और इसमें जैसे customize करने का जो option भी हाल ही में Yamaha ने introduce किया है वो भी इसमें लागू होगा, तो अपने हिसाब से आप color combination इसमें adjust कर सकते हैं, इसमें आप pre-order के वक्त अपना खुद का color, खुद का combination आप इसमें डाल सकते हैं, इसमें use कर सकते हैं, ये बहुत ही एक अच्छी ब इंडिया में अपने majestic presence के साथ और BS6 compliant engine के साथ launch होगा, तो जुड़े रहिए channel के साथ, subscribe कीजिए, comment कीजिए मेरे channel में, मेरे channel के जो सारे videos है वो देखते रहिए, तो मिलते हैं अगले video में तब तक देखते रहिए, let's talk with चंदन, नमस्कार